हेलो दोस्तों जैसे कि आपको पता है के विएस प्यार्टे की एक्जाम डेट आ चुकी है और मेरी एक्जाम डेट भी आ चुकी है वो आपको बता हूँ लास्ट में अभी हम यह देख लेते हैं कि जो आपके पास तीन चार दिन हैं उसमें हमें क्या करना चाहिए पहला रिव रिवीजन मेरे हिसाब से आप लोगोंने स्टार्ट कर दी होगी अगर नहीं करी तो प्लीज रिवीजन स्टार्ट कर दें रिवीजन जितने भी तीन चार दिन में उसमें सारा का सारा जो पढ़ लिया उसको रिवाइस करना है क्लियर बात वैसे मेरे हिसाब से आप लोगों वह कोस्टन भी आपको जरूर देखने हैं उस रिवीजन वाले टाइम में ताइम में ना काफी बच्चों को रहा होगा कि यार जो हमने तयारी से आएगी भी नहीं आएगी मतलब बेसिकली आप सारे एक दूसरे से डर रहे हो तो यह सेल्फ डाउं डर और गबराक यह नहीं होनी चाहिए इस ताइम में होती है एक साइकलोजिकल पॉइंट है बट आप एक्जाम देने जा रहे हो आपने तयारी पूरी कर लिए जितनी करने थी ठीक है जो आपके कंट्रोल में था आपने वो सारी चीज़े कर ली हैं एक्जाम डेट अगर आप में से कोई एक्जाम डेट के लिए रो रहा है कि यार मेरा 21 को आया मतलब बहुत सार्टिंग में आगया नहीं भाई कोई नीड नहीं है उसकी जो आपके पास ताइम था आपके कंट्रोल में आपकी स्टडीज थी आपके प्रपरेशन थी वह आपके कंट्रोल में थी जो कि आपने करी है अभी तक ठीक है डेट्स आपके कंट्रोल में नहीं है जो आगी वह ठीक है उसे हम काम चलेंगे अब एक्जाम जो आपकी परपरेशन थी वह भी अभी आपके कंट्रोल में नह हुआ कि भाइगर आप डर रहे हो या फिर आपको सेल्फ डाउट आ रहा है किया हुआ है सब अच्छाओं जो अपने प्रप्रेशन करी है ना वो सारी की सारी काम आएगी ठीक है और जो भी नेगिटिव चीज आपके आसपास प्लीज उन्हें कुछ दिनों के लिए एलिमेट कर दें है यही कहना चाहूंगा और फिलाल आपके को पासटेव मायंडसेट रखना ही है अब तक वाड़ी और मांड कंडूल में आपके इंगा ना क्योंकि दोनों काम करना तो इस ताइम पर अपना अच्छा खाओ भाई अच्छा सोबश्वी स्म तक रतीन चार द मैं आप लोगों कोंपेटिशन में नहीं हूँ मैं बस एक जार मैंने अच्छा सा रिव्यू आपके लिए लिए जैसा भी मतलब मेरे को लगा ठीक है वाकि तैयारी मैंने नहीं करी है क्योंकि आपको पता है मेरा अल्रेडी सेलेक्शन हो चुका है तो तैयारी मैंने नहीं करी है बट हां मतलब अभी भी मैं कुछ अच्छा कासा करा हूँ एक्जाम में तो चलिए दोस्तों इस ताइम में आप यहीं सुझाव था मेरा कि पॉजिटिव रहें एक अच्छी सी एक सब्सक्राइब करो अठीज करने का मावल है तो पॉजटिव रहो एक अच्छा मैंडशेट बनाके चलो सब कुछ अच्छा हूँ जो आपने तयारी तयारी करने का मई तो हो चुकि आ करी है वो बिल्कूल काम आएगे चाहिए आपका एक्जाम 21 तारिक हो चाहिए बाइच कोई भी तारिक हो वो मेटर नहीं करती हूँ ठीक है तो चलो दोस्तों आपसे में अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम राम राम